हेलो फ्रेंड्स, आज का हमारा शब्द है ताग जाग करना, जिसको इंगलिस में कहते हैं प्राई, प्राई, प्राई के और दूसरे अर्थ भी होते हैं, जैसे की जिग्यासा, कोतुहल, निहारना, वेद लेना, दूसरों के निजी मामलों को जानने की कोशिश करना, इसे एक देखेगा, they were trying to pry into my past, वे मेरे अतीत में जाकने की कोशिश कर रहे थे, they were trying to pry into my past, next example देखेगा, she likes to pry into private affairs of others, वेहें दूसरों के निजी मामलों में ताग जाग करना पसंद करती है, या वेहें दूसरों के जिन्दिगी में जाकना या उनका वेद लेना पसंद करती है, दोस्तों अगर आपको इसी तरह की वीडियो और भी चाहिए, तो नीचे comment box में जरूर लिखिएगा, और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, शेर कीजिएगा, और वीडियो को लाइक कीजिएगा.